हेलो बच्चों, इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। यूपी बोर्ड 2018 में आया हुआ प्रश्न हल करेंगे। चित्र में O वृत्त का केंद्र है, AT वृत्त की स्पर्श रेखा है और कोण BAT 60 अंश दिया हुआ है। कोण BAT बराबर 60 अंश, तो x y z का मान निकालिए। तो हमें मालूम है कि किसी वृत्त से स्पर्श बिंदु को जोड़ने वाली लाइन स्पर्श रेखा पर लंब होती है, यानी ओ ए लंब होगी AT पर, अर्थात कोण ओ AT बराबर होगा 90 अंश। अब इसमें हमें दिया हुआ है O A T, O A T मिल बना हुआ है कोण ओ ए बी प्लस कोण BAT बराबर 90 अंश। तो ये मेरे पास है O A B Z plus ये 60 है बराबर 90 अंश, तो जेड बराबर आ जाएगा 90 माइनस 60 यानी 30 अंश। अब चूंकि त्रिभुज ओ ए बी में ओ ए बराबर ओ बी, तो ये दोनों कोण बराबर हैं, ओ ए बराबर ओ बी, यानी ये हो जाएगा मेरे पास जेड, और जेड का मान आया है 30, तो त्रिभुज ओ ए बी में ओ ए बी प्लस कोण ओ बी ए प्लस कोण ए ओ बी बराबर एक सौ अस्सी, तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश। ओ ए बी, ओ ए बी ये भुजाएं बराबर हैं तो उनके कोण भी बराबर होंगे, यानी ओ ए बी बराबर कोण ओ बी ए बराबर जेड बराबर 30 अंश, ये रखेंगे। यहाँ पर भुजाएं बराबर हैं तो कोण भी बराबर होंगे, ये लगाएंगे। अब क्या करना है हमें, तो यहाँ पे ओ ए बी मेरे पास आ गया 30 अंश, ओ बी ए ये भी 30 अंश आ गया, ए ओ बी मुझे निकालना है एक से अस्सी अंश, यानी ओ ए बी कितना क्या दिया हुआ है बाई, बाई प्लस तीस और तीस साठ बराबर एक से अस्सी अंश, तो बाई बराबर आ जाएगा एक से अस्सी माइनस साठ बराबर एक से बीस, तो बाई की वैल्यू आ गई एक से बीस। अब ये जो कोण ए सी बी दिया हुआ है, ए सी बी शेष परिधि पर बना हुआ कोण है। ए सी बी होगा एक बट्टे दो कोण ए ओ बी, तो एक बट्टे दो कोण एक बाईस, एक सौ बीस, ये हो जाएगा साठ। तो कोण ए सी बी बराबर यहाँ पर x दिया हुआ था जो कि साठ अंश है। इस तरह से x बराबर साठ, y बराबर एक सौ बीस और z बराबर गया तीस। तो ये हुए हमारे मान। आशा करता हूँ आपको समझ में आए होंगे। वीडियो पसंद है तो कृपया लाइक जरूर कर दें, चैनल को शेयर एवं सब्सक्राइब भी कर लें। इस एंगल का मान, x का मान यहाँ से हम डायरेक्ट साठ भी निकाल सकते हैं। ये प्रमेय है स्पर्श रेखा और ये कोण के बीच, अंतर कोण के बीच, तो x बराबर साठ भी होगा तो यहाँ से डायरेक्ट एक से बीस निकाल लेंगे और ये भी निकल आएगा, लेकिन हमने इस तरह से निकाला है। आशा करता हूँ आपको समझ में आएगा। वीडियो पसंद हो तो लाइक जरूर कर लें, चैनल को शेयर सब्सक्राइब भी कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।